Hey everyone, once again welcome to WsCube Tech, myself Gaurav और आज के इस वीडियो के जरिए हम बात करेंगे activation function के बारे में। तो चलिए जानते हैं activation function क्या होता है और इसे कहाँ यूज किया जाता है और कितने तरीके का होता है। यहाँ पर
यदि आपको भी Python, machine learning, data science and data analysis जैसी फील्ड में अपने आप को ग्रो करना है तो इसके लिए WsCube Tech के ऑनलाइन एंड ऑफलाइन बने बैच के अंदर ज्वाइन करके आप अपने स्किल को इंप्रूव कर सकते हैं।
देखिए, जब हमने यहाँ पर सिंगल लेयर परसेप्ट्रॉन को समझा था तो सिंगल लेयर परसेप्ट्रॉन के अंदर हमने क्या देखा था कि सबसे पहले हमारे पास जो भी हमारा इनपुट डेटा होता है, मतलब जो भी हमारा डेटा सेट होता है, उस डेटा के अंदर जो भी हमारे इनपुट फीचर्स होते हैं यहाँ पर, वो सारे इनपुट्स क्या होते हैं, वेटेज के साथ आपके पास क्या होता है, मल्टीप्लाई हो जाते हैं और उसके बाद आपके पास क्या होता है, बायस के साथ जाके क्या होता है, समेशन हो जाते हैं। अब ये जो बायस के साथ समेशन होने के बाद में जो आपका आउटपुट है वो आगे जाता है यहाँ पर, तो आगे जाते वक्त हमारे पास डिपेंडेंसी रहती है कि हमारा जो आउटपुट निकलने वाला है वो आपके पास क्या है, बाइनरी है या फिर लीनियर है। यस, या फिर बाइनरी, या फिर मैं बोल सकता हूँ यहाँ पर रिग्रेशन है। यस, रिग्रेशन मतलब आपके पास कंटिन्यूस है यहाँ पर, तो उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपके पास आउटपुट क्या है। अब देखिए यहाँ तक जो आपका आउटपुट निकल के आता है ये आपके पास क्या होता है, एक नंबर होता है जो कि रेंज होती है और ये रेंज आपके पास क्या होती है यहाँ पर माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी के बीच में होती है, राइट। अब आपके पास कुछ भी नंबर हो सकता है। अब आपके पास जो आपका डिजायर आउटपुट है वो बाइनरी आपके पास है, तब आपको क्या करना पड़ता है कि ये जो भी रिजल्ट है उस रिजल्ट को एक फंक्शन से पास कराना पड़ता है और that function is call of activation function. Yes, आपको एक फंक्शन से पास कराना पड़ता है इस आउटपुट को, ताकि आप अपने डिजायर आउटपुट को क्या कर सके, गेट कर सके। इसके साथ साथ जब आप यहाँ पर मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन के अंदर वर्क करते हैं तो मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन में क्या होता है कि बहुत सारे सिंगल लेयर जो Neural Network होते हैं या सिंगल लेयर जो परसेप्ट्रॉन होते हैं वो आपस में कनेक्टेड होते हैं। तो वो क्या करते हैं, अपना जो आउटपुट है वो अगले Neural Network को देते हैं, अगला Neural Network उसके अगले Neural Network को देता है अपना आउटपुट। तो बेसिकली ये जो आउटपुट है वो आगे से आगे क्या होता है, आपका ट्रांसफर होता है। तो इस ट्रांसफर के दौरान आपके पास क्या करना पड़ता है, आपके जो आउटपुट है इस आउटपुट को एक रेंज के अंदर कन्वर्ट करना होता है या फिर इस आउटपुट को एक आपके पास क्या करना पड़ता है, आपके पास चेंजेस करना होता है, राइट। तो उसके लिए आप क्या करते हैं, activation function का इस्तेमाल करते हैं। जैसे आपका जो आउटपुट है वो माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी के बीच में आ गया, लेकिन अब आप चाहते हैं कि आपका जो आउटपुट है वो बाइनरी में आए, या तो जीरो आए या फिर वन आए, तो फिर उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए फिर आपको activation function को चूज करना पड़ेगा। Activation function के थ्रू आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, उसको आउटपुट को चेंजेस कर सकते हैं। तो बेसिकली आपके पास यहाँ पर Neural Network के अंदर activation function बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अब हम बात करते हैं कि activation function जो होता है वो कितने तरह के होते हैं। तो बेसिकली activation function के अंदर बात करें तो आपके पास बाइनरी होता है, लीनियर होता है आपके पास यहाँ पर, और नॉन लीनियर आपके पास फंक्शन होता है। ये तीन तरह के activation function होते हैं। देखिए जनरली जो हम जो activation function जो इस्तेमाल करते हैं वो हमारे सारे के सारे कैसे होने चाहिए, नॉन लीनियर होने चाहिए, क्योंकि जब हम रियल वर्ल्ड डेटा के ऊपर काम करते हैं तो उसके अंदर हमें बहुत रेयर चांसेस होते हैं कि हमारा जो डेटा सेट है वो लीनियरिटी को फॉलो करे। तो जब हमारा डेटा लीनियरिटी को फॉलो नहीं कर रहा होता है तो उसके वक्त हमें यहाँ पर नॉन लीनियर आपके पास activation function की जरूरत पड़ती है। तो बस हमें इनकी ही सबसे ज्यादा जरूरत पड़ती है, तो इनके बारे में आज हम थोड़ा और डिटेल के साथ जानेंगे। चलिए अभी हम जानते हैं कि activation function कैसे काम करते हैं और इनके मैथमेटिकल फॉर्मूले क्या है यहाँ पर, जरा इनको देखते हैं। देखिए सबसे पहले मैं बात करूं यहाँ पर binary step function के बारे में, तो binary step function आपका बहुत ही सिंपल activation function होता है। ये activation function कैसे काम करता है कि जो भी आपका वाई हैट आ रहा है यहाँ पर, वाई हैट कैसे आ रहा है यहाँ पर आपका x one W one plus यहाँ पर एक्स टू आपके पास डब्ल्यू टू आ रहा है यहाँ पर, प्लस आपका बाईस आ रहा है, जैसे ये आपके पास आ रहा है, तो ये जो वाई आपके पास आ रहा है इस वाई को चेक करता है। इस वाई को चेक करके क्या करता है गाइस यहाँ पर, इस वाई को चेक करके यहाँ पर लाता है कि ये ग्रेटर देन जीरो है या फिर लेस देन जीरो है। यदि आपके पास यहाँ पर जो वैल्यू है लेस देन जीरो है यहाँ पर तो उसे जीरो कर देता है, और यदि आपके पास greater than equal to zero है यहाँ पर तो आपके पास क्या करता है, वन कर देता है। बस इतना ही इसका काम है यहाँ पर कि आपके पास जो भी आपका आउटपुट आ रहा है यहाँ पर उस आउटपुट को चेक करता है कि वो आपके पास यहाँ पर पॉजिटिव है या नेगेटिव है। पॉजिटिव है तो आपके पास वन कर देगा और नेगेटिव है तो उस जगह पे क्या कर देता है गाइस यहाँ पर जीरो कर देता है उसे यहाँ पर। तो इस तरह से आपके पास क्या काम करता है, ये binary step function आपके पास यहाँ पे वर्क करता है। binary step function का यदि आप ग्राफ देखेंगे तो वो कुछ इस तरीके से आपको नजर आता है। चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पर linear activation function के बारे में। देखिए linear activation function कब आपको इस्तेमाल करना चाहिए? यस, जब आपका जो आउटपुट है वो रिग्रेशन हो, तो रिग्रेशन के अंदर आपके पास क्या होता है कि आपका जो भी आउटपुट है वो आउटपुट के तौर पे आपको वापस दिखाना होता है यहाँ पर, तो उस वक्त आपके आउटपुट के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं करना होता है। अब जब आपके पास आउटपुट के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं करना होता है तो उस वक्त आपको कौन से activation function की जरूरत पड़ेगी, तो वहां पे आप linear activation function को फॉलो कर सकते हैं। linear activation function कैसा होता है गाइस, यहाँ पर वो फंक्शन होता है y is equal to आपके पास x होता है, मतलब आप x के अंदर जो भी वैल्यू रखेंगे y आपको दोबारा वही वैल्यू रिटर्न कर देगा, मतलब y की वैल्यू के अंदर कोई चेंजेस आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो basically guys linear activation function की बात करें यहाँ पर, तो ये कब काम आता है, जब आपके जो आउटपुट है, डिजायर आउटपुट है वो लीनियर आपको रखना हो, तब आप क्या कर रहे हैं, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जब हम आपके रियल वर्ल्ड डेटा के ऊपर काम करते हैं तो रियल वर्ल्ड डेटा के अंदर क्या होता है गाइस यहाँ पर कि जो आपके पास यहाँ पे इनपुट्स लेयर होते हैं, इस इनपुट्स लेयर के बाद में आपके पास जो हिडन लेयर होती है वो हिडन लेयर जाके आपके पास और हिडन लेयर से कनेक्टेड होती है, एंड then आपके पास क्या होता है, आउटपुट्स के साथ कनेक्टेड होते हैं। तो इस वक्त जब आपके पास इंटरनली जब आपके पास यहाँ पे वर्किंग चल रहा होता है, इसके साथ साथ जब आप यहाँ पे बाहर अपने आउटपुट के ऊपर जा रहे होते हैं, तब आपका जो डेटा होता है वो नॉन लीनियर हो सकता है, इसके साथ साथ क्लासिफिकेशन इन नेचर का हो सकता है। तो then उस वक्त हम यहाँ पर कौन सा activation function का इस्तेमाल करेंगे, तो वहां पे हम जो activation function इस्तेमाल करते हैं वो होता है हमारा non linear activation function, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है यहाँ पर। अब इस non linear activation function के अंदर कौन कौन से activation function आते हैं, तो उसके अंदर हमारे पास जो पहला आता है that is a sigmoid activation function, जो कि लॉजिस्टिक activation function भी कहलाता है यहाँ पर।
उसके बाद आता है आपका टेन एच आता है, फिर आपका रेलो आता है, फिर आपका सॉफ्ट मैक्स फ़ंक्शन आता है। तो ये आपके पास क्या है, चार तरीके के activation function होते हैं जो कि नॉन linear activation function है। नॉन लीनियर जब आपका डेटा आता है तो उनके अंदर क्लासीफाई करने के लिए काम में लिया जाता है। अब ये कब और कौन सा किस वक्त यूज करना चाहिए वो हम जरा थोड़ा डिटेल के साथ देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं बात करूँगा यहाँ पर sigmoid function के बारे में। ये है होता है हमारा sigmoid function की इक्वेशन। यहाँ पर इस sigmoid function को आपने पहले भी यूज किया है, कब यूज किया है, जब आपने लॉजिस्टिक रिग्रेशन पढ़ा होगा। तो देखिए गाइस लॉजिस्टिक रिग्रेशन के अंदर हमने क्या देखा गाइस यहाँ पर कि हमारा जो आउटपुट होता है वो क्या होता है, जीरो होता है या वन होता है। मतलब हमारा जब भी आउटपुट बाइनरी केसेस के अंदर हमारे पास निकलना जाए तब हम क्या करते हैं यहाँ पर sigmoid function को इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए जब भी आपका जो आउटपुट है, डिजायर आउटपुट जो है गाइस यहाँ पर वो कैसा हो जाएगा गाइस यहाँ पर बाइनरी हो जाए। यस, कैसा हो जाए, बाइनरी। बाइनरी का मतलब आपका जो आउटपुट है वो जीरो या वन के अंदर आपको देखने को मिले, तो आपको कौन सा activation function इस्तेमाल करना है, that is sigmoid activation function आपको इस्तेमाल करना है, राइट। इसका कर्व जो आप देखेंगे तो ये कर्व जो होता है गाइस यहाँ पर, ये आपके पास क्या करता है, जीरो से लेके वन के बीच में ही आपके पास लाई करता है। मतलब इसका कर्वेचर आपको जीरो से लेके वन के बीच में ही देखने को मिलेगा। अब इस activation function की आपके पास क्या बेनिफिट है, तो देखिए इस activation function के बेनिफिट्स की बात करें तो that is a differentiable activation function. देखिए हमें activation function ऐसे ढूँढने चाहिए जो कि डिफरेंशिएबल हो। यस, हमें डिफरेंशिएबल activation function ढूंढने चाहिए जिसके थ्रू हम आगे क्या कर सके, हम ग्रेडियंट डिस्टेंस के अंदर यूज कर सकें। यदि हमारे पास नॉन डिफरेंशिएबल activation function होगा तो हम उसे ग्रेडियंट डिसेंट के अंदर यूज नहीं कर पाएंगे, और जब हम उसे ग्रेडियंट डिसेंट के अंदर यूज नहीं कर पाते हैं तो हम हमारे जो आपके पास वेटेज है उन वेटेज की वैल्यू को अपडेट नहीं कर पाते हैं। तो बेसिकली वेटेज की वैल्यू को अपडेट करने के लिए हमें क्या चाहिए गाइज, यहाँ पर हमें आपके पास डिफरेंशिएबल activation function चाहिए। और जो हमारा ये जो sigmoid function है ये आपके पास क्या है, एक डिफरेंशिएबल activation function है। इसे हम क्या कर सकते हैं गाइज, यहाँ पर हम इसका यूज कर सकते हैं। कब वो यूज कर सकते हैं गाइज, यहाँ पर ग्रेडियंट डिसेंट के अंदर यूज कर सकते हैं। इसके साथ साथ जब भी हमारा जो आउटपुट है, जो हमारा डिजायर आउटपुट है वो बाइनरी में हो, तब भी हम इसका यूज कर सकते हैं। अब इसके अंदर जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो ये है कि ये जो activation function है वो जीरो सेंटर नहीं है। अब जीरो सेंटर का मतलब क्या है, यहाँ पर जब आप यहाँ पर इसकी एरर निकालते हैं तो इसका एरर का जो मीन होता है वो जीरो कभी भी नहीं आता, मतलब ये जीरो सेंटर्ड आपके पास यहाँ पर activation function नहीं है यहाँ पर। अब जीरो सेंटर activation function नहीं होने की वजह से क्या होगा यहाँ पर, तो जीरो सेंटर activation function नहीं होने की वजह से इसके अंदर आपके पास क्या होता है गाइज, यहाँ पर आपके पास वर्नीस ग्रेडियंट डिसेंट की प्रॉब्लम आती है। अब ये वर्नीस ग्रेडियंट डिसेंट क्या होती है यहाँ पर, तो इसको आने वाले वीडियो के अंदर हम और ज्यादा डिटेल के साथ देखने वाले हैं। तो बेसिकली लॉजिस्टिक Activation function या sigmoid activation function का इस्तेमाल बाइनरी के अंदर आप कर सकते हैं। इसके साथ साथ ये डिफरेंशिएबल है तो इसका यूज आप ग्रेडियंट डिसेंट के अंदर भी कर सकते हैं। चलिए अगले activation function के अंदर बात करते हैं। तो अगला activation function है tan H activation function. Yes, tan H activation function आपके पास यूज किया जाता है जब आप यहाँ पर आरएनएन नेटवर्क के ऊपर काम करेंगे, मतलब रिक्रूटर Neural Network के ऊपर काम करेंगे, तब आप टेन एच activation function का इस्तेमाल करेंगे। इसके पीछे रीजन ये है कि इसका जो आउटपुट है वो माइनस वन से लेके वन के बीच में लाई करता है, एंड then ये आपका जो activation function है वो डिफरेंशिएबल भी है, इसके साथ साथ ये जीरो सेंटर्ड भी है। मतलब यहाँ पे वर्निस ग्रेडियंट डिसेंट की जो प्रॉब्लम है गाइज यहाँ पर वो आपको नहीं देखने को मिलती है। तो basically tan H activation function जो है गाइज यहाँ पर इसका इस्तेमाल हम कहाँ करने वाले हैं, आरएनएन नेटवर्क्स के अंदर करने वाले हैं। लेकिन अब यहाँ पे पॉइंट आता है कि हमारे आउटपुट, यदि हमारा जो डिजायर आउटपुट है वो बाइनरी ना होके कैटेगरिकल हो जाए। कैटेगरिकल का मतलब क्या है गाइज, यहाँ पर आपका जो आउटपुट है वो आपके पास बहुत सारी कैटेगरी के अंदर, जैसे कैट आपके पास हो गया, डॉग आपके पास हो गया, काउ आपके पास हो गया, तब आपको क्या करना है। तो देखिए जब आप सिग्मॉइड फंक्शन का इस्तेमाल करते हैं तो या फिर जब आप टेन एच का activation function का इस्तेमाल करते हैं तो वहां पे जो डिजायर आउटपुट होता है वो आपके पास क्या होता है, बाइनरी के अंदर काम करता है। लेकिन आपके पास यहाँ पर एक से ज्यादा आउटपुट हो जाए तब आपको क्या करना है, तब आपको क्या करना है, सॉफ्टमैक्स activation function का इस्तेमाल करना है। ये भी आपके पास क्या है, डिफरेंशिएबल है यहाँ पर। और ये कब काम आता है गाइस यहाँ पर, ये उस वक्त काम आता है जब आपके जो आउटपुट है वो आपके पास क्या दो से ज्यादा आउटपुट आपके पास निकलना जाए, तब आपके पास क्या करता है, सॉफ्टमैक्स फंक्शन यहाँ पे वर्क करता है। तो उस वक्त आपको क्या करना है, सॉफ्टमैक्स activation function को इस्तेमाल करना है। चलिए अब हमारे पास रह गया हमारे हिडन लेयर के अंदर क्या यूज कर सकते हैं। देखिए हिडन लेयर के अंदर आप linear activation function को इस्तेमाल नहीं कर सकते। रीजन बहुत सिंपल सा यहाँ पर है, क्योंकि जब आप linear activation function का इस्तेमाल करते हैं तो आपको वर्निस ग्रेडियंट डिसेंट प्रॉब्लम देखने को मिलती है। मतलब आप आगे से आगे डेटा ट्रांसफर करते हैं तब आपके पास क्या आती है, वर्निस ग्रेडियंट डिसेंट प्रॉब्लम आ जाती है। तो फिर उसको रोकने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर रीलो activation function का इस्तेमाल करते हैं। रीलो activation function जो है गाइस यहाँ पर ये लीनियर फंक्शन से डिफरेंस है, राइट। linear activation function से बहुत ज्यादा डिफरेंशिएट है, क्योंकि इसका जो फंक्शन का जो फॉर्मूला है गाइस यहाँ पर वो क्या था, मैक्स जीरो एक्स होता है। जबकि लीनियर फंक्शन का यदि आप बात करेंगे तो वो क्या था, F X is equal to X आपके पास होता है। वहां पे नेगेटिव और पॉजिटिव वैल्यू दोनों कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन मैं बात करूं यहाँ पर तो रीलो activation function के अंदर ऐसा नहीं होता है। सेकंड चीज आपके पास क्या होता है, linear activation function क्या होता है, लीनियरिटी को फॉलो करता है। और यदि मेरा डेटा नॉन लीनियर आ जाता है तब हम क्या कर सकते हैं, तो नॉन लीनियर डेटा के लिए आप रीलो activation function का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये नॉन linear activation function है यहाँ पर। अब यहाँ पे बात करें क्या ये डिफरेंशिएबल है, तो यस ये डिफरेंशिएबल है, आप इसको डिफरेंशिएबल डिफरेंशिएट भी कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल जनरली हिडन लेयर्स के अंदर किया जाता है। तो एक समरी बात करें यहाँ पर कि कौन सा एक्टिवेशन कब इस्तेमाल करना है, तो देखिए जब आप रिग्रेशन एनालिसिस के अंदर वर्क कर रहे हैं तब आप linear activation function का इस्तेमाल करेंगे। जब आप बाइनरी क्लासेस में काम कर रहे हैं तब आप सिग्मॉइड फंक्शन का इस्तेमाल करेंगे। जब आप मल्टी क्लास की बात कर रहे हैं तब आप यहाँ पे सॉफ्टमैक्स का इस्तेमाल करेंगे। जब आप मल्टी लेवल की बात कर रहे हैं तब आप क्या करेंगे, sigmoid activation function का इस्तेमाल करेंगे।
इसके साथ साथ जब आप कन्वेंशनल Neural Network की बात करें तब आप क्या करेंगे, रीलो का इस्तेमाल करेंगे और हिडन लेयर जो हमारी होती है, यस हिडन लेयर जो होती है, उस हिडन लेयर के अंदर भी आप रीलो का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद रिक्रूटर Neural Network की बात करें तो रिक्रूटर Neural Network के अंदर हिडन लेयर के अंदर आप टेन एच का इस्तेमाल कर सकते हैं और sigmoid activation function का भी इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पर। तो ये अलग-अलग Neural Network के अंदर आप अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट Types के activation function को इस्तेमाल करके अपना जो डिजायर आउटपुट है वो लेके आ सकते हैं। तो I think I hope so समझ में आया होगा कितने टाइप के हमारे activation function होते हैं और ये किस तरह से काम करते हैं यहाँ पर, राइट। आने वाले वीडियो के अंदर हम आर्टिफिशियल Neural Network को और ज्यादा डिटेल के साथ देखने वाले हैं। तब तक आप हमारे साथ यूं ही बने रहिए। Till then and good bye.